तो गाइज़ हम आए हुए हैं ले, यहाँ पे काफ़ी ठंड है। बालों के हालात कुछ इस प्रकार के हो रखे हैं, क्योंकि मैं ना तो इतना हेयर वॉश कर पा रही हूँ, ना मेरे पास कोई ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स हैं। तो जो भी मेरे पास इंग्रेडिएंट्स हैं, मैं उन्हीं का यूज़ करके आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि किस तरीके से आप अपनी हेयर ग्रोथ को प्रमोट कर सकते हैं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो मुझे यहाँ आने के बाद आई है, पानी चेंज हुआ है तो मुझे बहुत ज़्यादा डैंड्रफ आ चुका है स्कैल्प के ऊपर। तो हद से ज़्यादा डैंड्रफ है, जिससे मुझे लगता है कि मुझे हेयर फॉल ना हो जाए। फ़िलहाल तो मुझे हेयर फॉल नहीं है। जब मैं ऐसे रब करती हूँ ना तो जो डैंड्रफ है उसके पार्टिकल्स नीचे ऐसे वो झड़ रहा है, वाइट वाइट आ रहा है। फिंगर में, नाखून में आप देख सकते हैं, मतलब कि डैंड्रफ हद से ज़्यादा आ गया है। तो आज की जो ये रेमेडी आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। स्पेशली आपकी हेयर ग्रोथ को प्रमोट करने के लिए, डैंड्रफ को किल करने के लिए, एक्सेस ऑयल को ख़त्म करने के लिए, गर्मियों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। और ये है पहाड़ी पुदीना। यहाँ पे हर जगह पे आपको दिखेगा पुदीना, अपने आप उगाता है। तो मैंने इसके कुछ लीव्स लिए हैं क्योंकि ये एंटीबैक्टीरियल होता है और स्पेशली डैंड्रफ को किल करने के लिए काफ़ी अच्छा होता है, हेयर ग्रोथ को प्रमोट करने के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो यहाँ पे मेरे पास स्टैंड भी नहीं है, एक हाथ से मैंने कैमरा पकड़ा हुआ है और एक हाथ से मैं इंग्रेडिएंट्स इस कप के अंदर डाल रही हूँ क्योंकि मेरे पास सिलबट्टा भी नहीं है और कुछ ऐसे कूटने के लिए भी नहीं है। सेकंड जो चीज़ है वो फ्रेश है, यहाँ पे उगा रहता है धनिया। इस टाइम पे आपको हरी सब्जियाँ ले में बहुत भर भर के मिल जाएंगी और दो ही इंग्रेडिएंट्स आपको चाहिए। ये दोनों ही इंग्रेडिएंट्स, चाहे आपको कितना भी भयंकर डैंड्रफ है, कितना भी ज़्यादा ऑयल आता है, आपको पसीना आता है, गर्मियों में परेशान हो जाते हैं अपने बालों को, अपने स्कैल्प को लेके, आपकी हेयर ग्रोथ प्रमोट नहीं हो रही है, आपके बाल लंबे नहीं हो रहे हैं, तो प्लीज़ इस DIY को ज़रूर कीजिएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा लिया है और जैसे मैंने बताया कि मेरे पास कुछ इतने ज़्यादा साधन नहीं हैं कि मैं इनको अच्छे से पीस पाऊँ, मिक्स कर पाऊँ, इसका एक पेस्ट बना पाऊँ, इसीलिए मेरे पास बेलन रखा हुआ है। और बालों की केयर करना काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि अगर बाल नहीं होंगे तो आधा से ज़्यादा उम्र आपकी ऐसे ही दिखना शुरू हो जाएगी और मैं नहीं चाहती कि मेरे बालों में कुछ प्रॉब्लम आए। तो इस तरीके का आपको एक पेस्ट बना लेना है। पानी थोड़ा सा भी हम इसके अंदर नहीं डालेंगे। फिर मैंने क्या किया, हाथ से ही एक बाउल के अंदर इसका जो जूस है उसको मैंने निचोड़ लिया है। ये जो जूस है आपको थोड़ी सी देर के लिए भी नहीं रखना है, आपको इसे तुरंत निकालना है और तुरंत ही अपने बालों पे इसे लगा लेना है। जब आप इसको लगाएंगे ना, आपका हेयर फॉल रुकेगा, हेयर ग्रोथ होगी, डैंड्रफ जैसी जो भी समस्याएं हैं, खुजली की समस्या है तो वो भी ठीक होना शुरू हो जाएगी। धनिया पुदीना अपनी साइड भी बहुत भर भर के इस टाइम पे आ रहा होगा, तो प्लीज़ इसको ज़रूर यूज कीजिएगा। मैंने यहाँ पे दो से ढाई चम्मच ये जूस ले लिया है। उसके बाद जो भी आपका फेवरेट ऑयल है, जो भी आप यहाँ पे ऑयल यूज करते हैं, उसकी एक चम्मच भर के आप इसके अंदर डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद ये कुछ इस कलर का इस तरीके से आपकी रेमेडी बन जाएगी।
बहुत अच्छी रेमेडी है और इसे आपको अपने बालों पे लगाना शुरू कर देना है। आपने अपने बालों पे ऑयल लगाया है तो भी आपको इसके अंदर ऑयल डालना है, नहीं लगाया है तो तो आपको डालना ही डालना है। तो बालों के हालात कुछ इस प्रकार हो चुके हैं। मुझे अभी वन वीक हो चुका है शायद हेयर वॉश किए हुए, क्योंकि मैं काफ़ी लेट इसमें आवाज़ दे रही हूँ। ये है हमारी रेमेडी। इसे आपको रूट्स पे ज़रूर लगाना है, स्कैल्प पे ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में लगाना है। अगर आपको भर भर के डैंड्रफ है ना तो इसके एक बार के यूज में आपको आराम मिलना शुरू हो जाएगा। लेंथ पे भी हम इसको लगा लेंगे। लेंथ पे लगाने का मतलब क्या है, लेंथ पे आप जब इसको लगाएंगे, जो पुदीना है उसके अंदर एंटीबैक्टीरियल जैसे मैंने बताया प्रॉपर्टीज होती हैं, तो आपके दो मुँहे बालों को भी थोड़ा बहुत ठीक करने में आपकी मदद करे। बाल ज़्यादा रफ हो चुके हैं तो आपकी रफनेस को भी वह काफ़ी अच्छे से ठीक कर देगा। तो इस रेमेडी को आप वीक में दो से तीन बार ज़रूर लगा सकते हैं। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप इसमें ऑयल ना डाल के सिर्फ जो पुदीने का और धनिया का पानी है ना, उसके साथ भी आप अपने बालों पे मसाज कर सकते हैं और नेक्स्ट डे आप सिंपल पानी के साथ वॉश कर सकते हैं। अगर आपने ऑयल लगाया हुआ है या फिर आप इसमें ऑयल डाल के लगा रहे हैं तो शैम्पू करना कंपलसरी है। आपको इसे रात में लगाना है, पूरी रात भर के लिए आप इसको छोड़ेंगे और नेक्स्ट डे आप शैम्पू कर देंगे। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो एटलीस्ट आप इसको संडे वाले दिन लगाएंगे और चार पाँच घंटे के लिए तो आप इसको अपने स्कैल्प पे ज़रूर रहने देंगे और उसके बाद आप शैम्पू कर देंगे। बहुत अच्छी रेमेडी है, इंस्टेंटली आपके हेयर फॉल को कंट्रोल करेगी, आपका जो डैंड्रफ है उसको क्योर करेगी, ऑयल को क्योर करेगी, गंदी स्मेल को क्योर करेगी। अगर आप इसको लगातार एक से दो महीना लगा लेंगे तो आपकी जो बालों की लेंथ है जो इंक्रीज़ नहीं होती है उसको भी इंक्रीज करना काफ़ी हद तक ये शुरू कर देगी, क्योंकि ये मेडिसिन है आपके बालों की, ये इसके अंदर सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज हैं जो नेचुरल हैं और नेचुरल तरीके से आपके बालों को ट्रीट करेगी। तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मसाज इसके साथ आपको अपने बालों पे ज़रूर देना है। चोटी बनाएं, जूड़ा बनाएं, जो भी करें, लेकिन आप इसको लगा रहने देंगे एटलीस्ट चार पाँच घंटों के लिए और उसके बाद आप शैम्पू कर सकते हैं। तो ये था आज का छोटा सा वीडियो। I hope कि आपको ज़रूर पसंद आया होगा, ये रेमेडी आपको अच्छी लगी होगी, आप इसको ज़रूर ट्राई करेंगे। फीडबैक मेरे साथ आप शेयर करेंगे। कल हम घूमने गए थे तो एक दो पिक मैंने ऐसे ही लगा दी है। तो ये है यहाँ की ट्रेडिशनल ड्रेस जो मनी ने पहनी हुई है। तो ज़रूर बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में।